आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार के विरोध में ओवर हैड टैंक पर बीजेपी कारकरता ने टिकट नहीं बदले जाने पर टैंक से कूदने की धमकी दे दी बीजेपी कारकरताओं के टंकी पर चड़ने की सूचना पर भाश्पा कारकरता और पुलिस प्रशासन मौके पर पहुचे और समझा के उसे नीचेन उतारा आए दिन ऐसे तस्वीरे सामने आ रही है जहाँ पर विद्रो देखने को मिल रहा है और संभल से अब ये खबर सामने आई है जहाँ बीजेपी कारकरता ने इसका विरोध किया है मुलाबो देभी के विरोध में कारकरता टंकी पर चड़ गया और ओवर हेड टैंक पर चड़ कर उसने खूदने की धमकी भी दी हमारी आम कारकरताव कि मांग यही है जो टिक्ट हुआ है किस बार ह सब्सक्क्राइन कोरा वरन की गजर करते है कि और जो भी आए हैं जब की ये टिकिस किसी भी हाल में नहीं होना चाहिए था चंदोजी बिधान सवा में बहुत चारे मेंती गरीब कारे करता है किसी भी अन्य कारे करता है टिकेट हो जाए कि बहुत सरे ऐसे कारे करता हैं जो जनता के बीच आते हैं जनता के ले काम करते हैं लेकिन ऐसे जन प्रते निधी को टिकट दे दिया गया है जो कि न जनता के बीच में आते हैं न काम करते हैं और उनको टिकट नहीं मिला है जो कि जनता के बीच आके उनके सुक दुख में पर पर हमाई संदबाद चीद के लिए संबधाता मुबारक अली जोड़ चुके मुबारक क्या है पूरा मामला अखर किस वज़े से आक्रोशित था कारेकरता मामला है और बज़ेपी कारेक अखर क्या जो बिढे दिवारक प्रसमाई है गया है और बज़ेपी कारेक हा गई व्हुचाаюсь जा ख de जी मुबारक अली हम गुलाब देवी के बारे में भी जनना चाहेंगे कि आखे लोग इन से नाराज क्यों है नाराज इन से हैं के पती पर आरोप लगा रहे हैं बिच्टा चार के और अकरन मापयां की सुनते हैं और उनके और उनकी गलब सुनते हैं जी तो जब यह जी तो जी तो जी तो जिस मंतरी के लिए ये टिकेट की मांग कर रहे हैं तो आखिर उनको टिकेट क्यों ने दिया गया यह यह जानकारी चाहिए जानकारी जो बहुत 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 जड़ने के लिए इस खबर पर मैसा समधा तो मुबारक अली जड़े थे संबल से तो गुलाबो देवी के विरोध में एक कार्यकरता टंकी भचड़ गया और टिकेट विदलने के बांग की उनने कहा कि जिस तरहां से प्र ऐसे लोगों को जो कि जनता की सुख दुख में खड़े ही नहीं होते और सिर्फ अपने टिकेट लेने के बाद जनता को भूल जाते हैं टिकेट को लेकर और खासतोर से इस बार जादा इसी तस्वीरे सामने आ रही हैं जहां टिकेट कटने के बाद काफी गुस्ता देखने को मिल रहा है कार्यकरताओं में अकार करता काफी नाराजगी भी जता रही है और अब ऐसी खबर सामने आई जहां पर अपना आक्रोश व्यक्त करने के लिए व्यक्ति टंकी पर चड़ गया और आत्मदा करने का एलान करने लगा लेकिन उसके बाद पुलिस ने मौके पर पहुँचकर व्यक्ति को समझा ब अफारा नए मामले सामने आये हैं ये लगतार तीसरा दिन है जब कोरोना के मामले में गिरावट देखी गई है इससे पहले रभीवार को 2.58 लाग केस सामने आये थे जब कि शनिवार को 2.7 एक लाग केस मिले थे इसके लावा देश भर में पिछले 24 घटे में 1.57421 लोग 94.09 प्रतीशत हो गया है वही कोरोना से पिछले 24 घटे में 310 लोगों ने अपनी जान गवा दी है देश में एक्टिव केस बढ़कर 17 लाग हो गए हैं वही देश में ओमी क्रोन के केस बढ़कर 8,891 हो गए हैं पिछले 24 घटे में देश में ओमी क्रोन की बात करे तो 8.3 एक प्रतीशत केस बढ़े हैं बात करें उत्तर प्रतेश की तो प्रतेश में कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं एक एक्टिव केस की बात करें तो एक्टिव केस एक लाग के पार हो गए हैं कुछ जिलों में कोरोना के रिकॉर्ड तोड़ मामले सामने आ रहे हैं लेकिन कुछ ऐसे भी जिले है जोhn पशले 24 गंटे में नए संक्रवितों की संख्या 10 से भी कम थी प्रदेश के पाँच ऐसे जिले है जहाँ से ज़्यादा तर के सामने आ रहे हैं बतादे की चार जिलो में सबसे ज़्याद मामले हैं प्रदेश में कोरोना के मामले बढ़ने की वज़ा कुछ ऐसे जिले हैं जहां कोरोना के मामले बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। तो देश में लगतार मामले सामने आ रहे हैं कोरोना के हलाकि तीन दिन से कुछ राहत है कोरोना के मामलों में थोड़ी बहुत कमी देखने को मिल रही है। प्रणा के मामले हैं वो धाई लाख से उपर विज़त चार दी में से आ रहे हैं। अगर कल दो लाख लगभग 38,000 के करीश के साथ और अगर बात करें तो जो राजे साउच इंडिया में आते हैं। करें करें करना तक कि चाहें आंद्रा चाहें केरला वहां मामलों में वक्तार से चेजी बढ़ रहे हैं। बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश में 15,000 के साथ ही प्रदेश भग में मामला धीवेदी में बढ़ता जा रहा है और चुनावी माहौल है जिसके और जो राजडेटिक डल है वो साफ तौन से कई जनपदों में ऐसे वीडियो जा रहा है। जिसमें लोग जो पांच की संख्या रखी गई है कि पांच लोग गन संपार करेंगे वो बिल्कुल नहीं पालन हो रहा है और लोग भावी संख्या में प्रचाव कर रहे हैं और चुनाव आयोग के ड्वारा जो गाइडलाइन किया उसके साफ तौन से उसका उलंगन किया जा रहा है जिससे कोरोना की मामले उस्तर प्रदेश से बढ़ते जा रहे हैं और आपको एक सिसकर्दी की बात बताना चाहेंगे जो बच्चे 15 से और आपके 12 से 14 साल के उनकी वैक्टीन से और मार्स की पहने सब्ता हमें आ जाएगी जी जी अब विभान शुब बात करें ओ ओमिक्रोन की तो ओमिक्रोन के केस बढ़कर 8,891 हो गया है देश में तो उतर प्रदेश में कितने मामले सामने आए अभीता को और जिस तरह से ये बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं क्या कहेंगे इस पर? अब मॉनिक्रोन के द्वारा कहा गया है कि ओमिक्रोन एक नॉर्मन के सर्दी और दुखार हो रहा है जो काफी इसमें बेट है वो कम है वहीं अजब डेल्टा वेलियंट इसको कंपेर किया जा तो ओमिक्रोन बहुत हलका है और वहीं आपको बतादे कि इसमें सग्ये को गर्दवती महिलाएं हैं वो वैक्षी अभी न लगवाएं और साथ ही साथ आपके जनुरी के पहले सब्सक्रा से जो बच्चों की पंजवा से 17 साल के बच्चों की वैक्षी उसमें पैटानीस सीजडी बच्चों को वैक्षी लगा दी गई है अब तक बस पैटानीस लगा है अब बात करें तो बुस्तर दोज तो बुस्तर दोज जो फ्रॉंट लाइन वर्कर है बुजुर्ग है उनको ते लगाए जा रहा है अब देखना यह होगा आम जन्मान जो हर इज कैटेगरी के उनको बुस्तर दोज कर लगाई जाएगी और वहीं एक और अब देख वेट है वो कम है और स्वास विभाग अगर इस तरफ देख की बात की जाए तो इस बार का थी अच्छा विएस्था किया है और अगर लगनाव की बात करें तो लगनाव की अंदर में फबित जो चिला फुटी ऑक्सिजन प्लांट यहा लगाए जाए है वहीं अ जो स्वास वहाग के कमशारी है वो देख तक पहुचा रहे है यह काम बहुत सराखनी है कर साथ हत तर स्वे लोग घर पे ही अपना इलाज कर रहे हैं अगर थोड़ी बहुत तकलीफ लग रही है तो इस बात देखा जा रहा है कि मौतों के आकड़े भी जादा नहीं है तो क्या यहीं वज़ा है कि जो देश में लगतार कोरोना के मामलों में उतार और चड़ाओ देखने को मिल रहा है जी बात करें अगर जो इस बार प्रास इथा चूरा एलाज है जो दवाईयों की खिट है उसको भीड़ा गया रहा है साथ ही साथ और ट्रेस्टिंग भी जा रही है और साथ ही साथ आप जो पेसेंट हो रहा है उनको जो चीजे खाने है उनके बार नहीं बताए जा रहा है कि क्या पोस्टिक आहार में जिसके यह संक्वन रुख तखे वहीं आपको बताज़े थी इमांचन के मंदीव में एक ऐसे स्पूल का तोल पे एक ऐसा दवा बनाने की गात की जा रही है यह मांदीव वहां से तोद करती है बताती है कि एक पेर है जिसका आपका जिसके पेर कि क्या करना की है इससे कम होगा है अभी इसने कुरोना के मामले में अगा तार हुटाटा चड़ाओ देखने को मिल रहा है तो वहीं लखनव में दोchaft summ Louisiana नए मामले 24 घंटे वे दर्ज किये गए है कोरोना के मामले लगतार सामने आ रहे देश में उतार चड़ाओ देखने को मिल रहा है तो वही उत्तफरदेश में कोरोना के मामले लगतार तेजी से बढ़ते हुए नजर आ रहे है इसके पीछे एक मुख्य वज़ा टेस्टिंग भी मानी जा रही है क्योंकि इस बार की जो सिंटम है वो बहुत हलके हैं और कुछ एसिंटमेटिक लोग भी है तो जिनको इस बार का एहसास होता है कि उनकी तवित खराब है जो लोग टेस्ट करवा ले रहे समय पे तो उनकी र बठवारे को लेकर मीटिंग जा रही है मिल रही खबरों की मुताबिक बीजेपी ने 15 सीटे ओफर की है लेकिन दिशाद पार्टी 17 सीटों पर अड़ी हुई है तो वहीं 15 सीटों पर बात हो गई है लेकिन दो सीटे अभी भी ऐसी है जिन पर मामला अठका हुआ है यूपी भी शाबल है तो 15 सीटों पर बात तै मानी जा रही है दो पे मामला अठका है क्योंकि निशाद पार्टी 17 सीटों की मांग कर रही थी और अभी प्रेस कॉन्फरेंस करके खुलासा किया जाएगा कि आखिर कितनी सीटे तै की गई है निशाद पार्टी को कुल कितनी सीटे द जाएंगी या कुल 17 सीटे दी जाएंगी या सिर्फ 15 सीटे दी जाएंगी जबात पे अभी मन्थन चल रहा है गडबंधन के दलों के साथ कि कितनी सीटे देनी हैं इस सब पे विचार चल रहा है और इस खबर में से सम्वादता अज़र खान जोड़ चुके हैं अज़र जिस तरह से मन्थन चल रहा है क्या कहेंगे क्या अभी भी बदलाव हो सकता है या फिर 15 सीटे दी जाएंगी वीजेपी की तरफ से कि मुझी देनी मुघी विचार प्रमट भी। मुझा साथ अब अगर मुझा साथ से की तरह से मठोक सिटे हि अज़र अगर मुझा पार्टी की आंए। देना निशारपार्टी के वहान है कि इस 11 सीटे जाहिए, तो 15 सीटे से हैं मैं सिस्की लकाता है, जिसने मांग कर भी निशारपार्टी का पर चांची पनुए जांए। अजर हम यह अब भी जाना चाहेंगे कि आखेरी दो सीटे कॉन सी है जिस पे अभी भी मन्थन चल रहा है और जिसकी मंग करी निशाद बाती जी साफ़त उनिशाद बार्टी लगतात कि दुख उर्वांशनी अजर अबे तक क्या जानकारी मिलिए कौन कौन सी सीटो पर बात तै हो चुकी है? कि बिल्कुल पिलाल इससे से बताया गया रहा है कि लड़ा सीटो पर बात तै है और तो सीटो को पौन सीटो पर बताते हैं, आप आरल इससे सहमती नहीं बचारी है और लगातार मंचे जारी है कि लड़ा की जारी होगी तो प्रिसवारता कर दो पर बात की जारी होगी और तो क्या लगता है कि उत्ते बचे तक प्रिसवारता हो सकती है? कर दो प्रिसदास जारी होगी तो कहीं नहीं जानतारी है कि भीड़ा की जातारी हैं, तो कहीं नहीं, अब समय खतब हो गया है क्योंकि बहुत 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 शुक्रिया मैं से चुटने के लिए तमाम बात्चीत के लिए इस कुबर पे मैं से संब्द आता अज़र खान जुड़े तेलख नौ से लगदार चर्चर चल रही है और अभी भी बैठा का दौर जारी है कई सीटों को लेके अभी भी मन्थन चल रहा है वीजेपी में रुकरते अगली खाबर की तरफ विधान समय चुनाओं से पहले समाजवादी पार्टी के राष्ट्री अध्यक्ष अख्लिश श्यादव ने बड़ा एलान किया है अख्लिश श्यादव ने कहा कि कल से समाजवादी पार्टी एक बड़ा अभीयान चलानी जा रही है इसके तहट अगर आपको 300 यूनिट तक फ्री बिजली चाहिए तो आप अपना नाम रजिस्टर कराए और 300 यूनिट बिजली मुफ्त पाए वो धुआर से समाजवादी पार्टी का या अभियान शुरू होने जा रहा है उन्होंने आज पत्रकारों से बाचीत के दौरान कहा कि 300 यूनिट फ्री बिजली पाए फ्री बिजली पाने के लिए रजिस्टर में आप अपना वही नाम लिखवाए और जो नाम आपके राशन कार्ड या आधार में है इसके लिए समाजवादी पार्टी के कारेकरता घर घर जाएंगे और लोगों का नाम लिखेंगे चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहा लिता ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार